सेंधवा धोखाधड़ी कर लाखों रुपए की चपत लगाने वाले के खिलाफ लोग पहुंचे सेंधवा शहर थाने। सेंधवा शहर थाने पहुंचे लोगों द्वारा सेंधवा एसडीओपी मनोहर से बारिया व शहर थाना प्रभारी बलदेव सिंह मुजालदे को शिकायती आवेदन देते हुए बताया, संदीप पिता कन्हैयालाल बर्डे निवासी सेंधवा ने हमें सुरेंद्र कुमार पिता दशरथ सोनी से मिलवाया, जिसका कहना था कि उसकी कंपनी 108 वाहन मेंटेनेंस का कार्य करती है। हमें सरकार द्वारा 15 दिन में राशि प्राप्त होती है, जिस पर मोटा कमीशन प्राप्त होता है, लेकिन मेंटेनेंस के लिए हमें लोगों को नगद रुपए देना पड़ते हैं। अगर आप हमें रुपए देंगे तो हमारी कंपनी द्वारा आपको बड़ा कमीशन दिया जाएगा, जिसकी बातों में आकर हमारे द्वारा संदीप बर्डे के माध्यम से उन्हें लाखों रुपए दिए गए। कुछ समय तक तो हमें समय पर कमीशन दिया गया, पर मार्च के बाद उक्त व्यक्ति द्वारा हमें कोई कमीशन नहीं दिया जा रहा, न ही उस व्यक्ति से कोई संपर्क हो पा रहा है। फिलहाल शिकायत करने आए कुल तेरह लोगों ने उक्त व्यक्ति को लगभग पिचहत्तर लाख रुपए दिए हुए हैं। पुलिस द्वारा दिए गए शिकायती आवेदन को प्राप्त कर आवेदन की जांच की जा रही है, जिसके पश्चात वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। इस दौरान बड़ी संख्या में लोग मौजूद रहे और कार्रवाई की मांग की।
करके आदमी देवझरी कॉलोनी का ना, इसका साथीदार है कि सुरेंद्र सोनी छः गाँव का।
हाँ।
इसने बोला कि हम बोले एक लाख के ऊपर बोले अपना बिल पे करते हैं बोले एक सौ आठ आठ एंबुलेंस में, तो आपको रोज़ का कमीशन मिलेगा बोले। तो कुछ लोगों को आठ दिन तक कमीशन दिया, कुछ पंद्रह दिन तक दिया, किसी एक महीने तक दिया। अभी मार्च के बाद से कमीशन बंद है। तो
कितने कितने रुपए दिए थे? कैसा कमीशन देता था ये?
कभी एक लाख के ऊपर पाँच सौ रुपये, कभी एक हज़ार रुपये पर डे पर ना। उसके बाद में किसका आठ लाख है, किसका दस लाख है, किसके पंद्रह लाख है, किसके सत्रह लाख है, किसके दो लाख है, किसके डेढ़ लाख है। ऐसा करोड़ों का ऊपर गबन करा हुआ है इन्होंने कंपनी के नाम से।
अच्छा।
भोपाल के कुछ कंपनी के नाम से पैसा लिया इन्होंने। एक सौ आठ एंबुलेंस में पैसे डालते हैं बोले और बिल पे करते हैं बोले।
कितने लोग होंगे अपने यहाँ के?
अपने आके कम से कम पंद्रह लोगों के, बाकी ग्रामीण के, धौली के, धनोरा के, बलवा, बीजापुरी, ऐसे पच्चीस लोग हैं कम से कम।
क्या चाहते हो आप लोग?
हम ये चाहते हैं कि आप टी आई साहब, ये जो साहब के करे और हमारा मालूम पड़े कि इनका पैसा डाला है कि नहीं डाला है कंपनी के अंदर, या फर्जी कंपनी इनके वाली।
तो ये क्या बोलते हैं आप आपने पैसा दिया इनको तो अभी क्या बोल रहे हैं?
पैसा आएगा आएगा, पैसा आएगा, यही यही बोलते हैं बस, आश्वासन देते हैं हमको खाली।
कब से पैसा नहीं आया?
ये सब अप्रैल से पैसे नहीं आ रहा।
अच्छा कितने रुपए दिए थे आपने?
मेरे लाख ग्यारह लाख सत्तर हज़ार रुपये।
और यहाँ।
खरगोन एलएनटी पावर हाउस में चोरी की नियत से आए युवक की सुरक्षा गार्ड की बंदूक से चली गोली लगने से हुई मौत। पुलिस ने मर्ग कायम कर मामला जांच में लिया। बीती रात एलएनटी पावर हाउस के नंबर दो के स्टील यार्ड पर कुछ बदमाश चोरी करने पहुंचे थे। इस दौरान यहां तैनात निजी कंपनी के सुरक्षा गार्ड ने बदमाशों को चोरी करने से रोका तो बदमाशों ने पथराव कर दिया। इस दौरान सुरक्षा गार्डों ने फायरिंग कर दी। फायरिंग के दौरान एक बदमाश नरेंद्र पिता टेटू को गोली लग गई, जो देवास जिले के उदयनगर के निकट देवगिरी का रहने वाला है। बदमाश को घायल अवस्था में बड़वा अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। सूचना मिलने पर एसडीओपी मानसिंह ठाकुर पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे।
एएसपी जितेंद्र सिंह पवार ने मीडिया को बताया, बड़वाह के काटकूट के दूरस्थ जंगल क्षेत्र में एलएनटी कंपनी पाइपलाइन डालने का काम कर रही है। बीती देर रात कंपनी के पावर हाउस के पास कुछ बदमाश चोरी करने पहुँचे। इस दौरान जब चोरी कर लौट रहे थे, सुरक्षा गार्डों ने रोकना चाहा, बदमाशों ने पथराव कर दिया। इस दौरान सुरक्षा गार्डों के द्वारा की गई फायरिंग में एक युवक को गोली लग गई। घायल युवक को बड़वाह अस्पताल लाया गया, जहाँ उपचार के दौरान मौत हो गई। बड़वाह थाने में मर्ग विवेचना में लिया गया है।
ये रात्रि में एक सूचना मिली थी कि एल एन टी कंपनी के अंतर्गत जो पाइपलाइन लग रही है, उसमें प्राइवेट सुरक्षा कर्मियों के द्वारा ये जानकारी दी गई कि उनके यहाँ कुछ चोरों ने दावा किया था और वो चोरों ने दावा करने के दौरान जो वहाँ से वस्तु चुराई तो चुराने के बाद जब वो जा रहे थे तो उनको रोकने के उद्देश्य से जब उन्होंने प्रयास किया तो उनने उन पे हमला कर दिया और इस बात को लेकर के वहाँ कुछ फायरिंग वायरिंग हुई और इनके जो एल एन टी कंपनी के सिक्योरिटी गार्ड थे, उनकी।